Good evening friends last video lecture में आपको ये गणित होमवर्क को दिया गया था। आपको ग्रामर गिवन थी और ये स्ट्रिंग आपको डिराइव करना था। डेरिवेशन के यूनिवर्सिटी प्रॉब्लम यूनिवर्सिटी में दो ही क्वेश्चन आए थे। जो पहला क्वेश्चन लिया था लास्ट वीडियो लेक्चर में, ये सेकंड प्रॉब्लम है। ग्रामर दी जाएँगी, स्ट्रिंग दी जाएँगी, आपको एलएमडी और आरएमडी से उसको डिराइव करना है और उनके ट्री भी बनाना है। तो पहली स्टेप है given context free grammar is defined with four tuple G equal to V T P S V में आपके नॉन टर्मिनल रहेंगे, जो ये लेफ्ट साइड में रहते उसको नॉन टर्मिनल बोलते। टी में terminal small A small B P में प्रोडक्शन एस बोले तो स्टार्ट सिंबल अब एल एम डी से अपने को ये स्ट्रिंग डिराइव करनी है तो आपको सिंटेंशियल फॉर्म लिखना है। सिंटेंशियल फॉर्म कैसे लिखते हैं आपको पता है? एस डबल एरो तो इस तरह से आपको सिंटेंशियल फॉर्म लिखना है। यहाँ पे डबल एरो मैंडेटरी है। कुछ लोगों ने होमवर्क में आंसर में सिंगल एरो ही दिए। नहीं, सिंगल एरो बोले तो प्रोडक्शन है, ये सिंटेंशियल फॉर्म है, डेरिवेशन है। तो अभी पहला सिंबल हमको बी प्रिंट करना है तो एस की कौन सी वैल्यू बी दे सकती है तो एस की एक ही वैल्यू है बी ए तो वो रखेंगे। एक नॉन टर्मिनल है there is no concept of L M D and R M D L M D और आर एम डी पिक्चर में तब आता जब दो या दो से ज़्यादा नॉन टर्मिनल आते। तो फ्रेंड, इस ए में अभी सेकंड वैल्यू भी बी चाहिए तो ए की कौन सी वैल्यू बी दे सकती है तो बी ए वो रखेंगे, ए में बी ए। फिर अब दो नॉन टर्मिनल आ गए, अगर मैं ये राइट वाले नॉन टर्मिनल में पहले वैल्यू डालूंगा तो वो आर एम डी होगा फ्रेंड। तो जब भी मेरे सामने दो या दो से ज़्यादा नॉन टर्मिनल है तो मैं एल एम डी और आर एम डी विचार करूंगा। तो मैं अभी एल एम डी से डिराइव कर रहा हूँ, तो मेरे को लेफ्ट मोस्ट नॉन टर्मिनल में वैल्यू रखने का है। तो एल एम डी की डेफिनेशन क्या है? If the production is applied to left most non terminal first and after that right most non terminal is evaluated, then it is called as L M D. तो जब भी दो या दो से ज़्यादा नॉन टर्मिनल आपके पास है और आप एक्सट्रीम लेफ्ट साइड में जो नॉन टर्मिनल है उसमें पहले वैल्यू रख रहे, क्योंकि फ्रेंड आप दो दो या तीन तीन नॉन टर्मिनल में एक साथ वैल्यू नहीं रख सकते। रूल यह है कि एक नॉन टर्मिनल में एक ही वैल्यू रख सकते, सीक्वेंशियल फॉर्म। तो ये सीक्वेंशियल स्टेप्स में फॉलो होगा। तो अब दो बी के बाद आपको ए चाहिए, तो ए की दो वैल्यू है जो आपको ए दे सकती। लेकिन जैसे ज़िंदगी में हम लोग प्रॉब्लम्स घटाते हैं, प्रॉब्लम जितनी ज़्यादा रही उतनी तकलीफ ज़्यादा रहती, तो वैसे ही हमको नॉन टर्मिनल घटाना है। नॉन टर्मिनल बोले तो प्रॉब्लम है, वो जितने ज़्यादा रहेंगे उतने तकलीफ देंगे। तो इसलिए मैं कैपिटल ए की वैल्यू स्मॉल ए रखूँगा। फिर अब मेरे को अगेन ए डिराइव करना है। अगर अब मैं छोटा ए रख दूँ तो स्ट्रिंग स्टॉप हो जाएंगी, मेरे को स्टॉप नहीं करने का है, आगे और मेरे को बी ए प्रिंट करना है तो ए एस रखूँगा। अब एस की कौन सी वैल्यू मेरे को बी देंगी तो बी ए, और आखिरी में फिर ए से स्टॉप करूँगा। जो प्रोडक्शन मैंने ये अप्लाई की है उसी से मैंने ट्री बनाया। एस की वैल्यू बी ए, ए में रखा बी ए, फिर ये ए में रखा स्मॉल ए, फिर ये ए में रखा था ए एस, फिर एस की वैल्यू रखी बी ए और फिर ये। तो इसको बोलेंगे लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन ट्री।
अब यही स्ट्रिंग को आपको आरएमडी से डिराइव करना है। आरएमडी की डेफिनेशन है if the production is applied to right most non terminal first and after that left most non terminal is evaluated then it is called as RMD. तो अब पहला सिंबल मेरे को बी प्रिंट करना है तो एस की वैल्यू बी है। फिर वही बात, एक सिंगल नॉन टर्मिनल है तो कोई कंसेप्ट नहीं बनता L M D R M D का, आप जैसे सॉल्व करते। अब ए के बाद अगेन बी चाहिए तो ए की कौन सी वैल्यू आपको बी देंगी, तो बी ए वो रख दो। अब दो नॉन टर्मिनल आ गए, अब आर एम डी है तो जब ये जो एक्सट्रीम राइट साइड में नॉन टर्मिनल है उसको आपको पहले सॉल्व करना है। तो वो सॉल्व करने के लिए आपको स्ट्रिंग एंड कैसे करनी है, ए से। तो कैपिटल ए की वैल्यू ए रख दीजिए, कैपिटल ए की वैल्यू स्मॉल ए है वो रख सकते हैं आप प्रोडक्शन। फिर उसके बाद फिर एक नॉन टर्मिनल हो गया, मतलब कोई L M D R M D का नहीं, तो बाय डिफॉल्ट हम लोग left to right he string run करते। तो दो बी के बाद आपको ए लाना है, तो ए की कौन सी वैल्यू आपको ए देंगी, तो अकेला ए रखेंगे तो स्टॉप हो जाएगा, तो ए एस रखेंगे अपन। फिर दो बी ए के बाद अगेन ए चाहिए, फिर एक नॉन टर्मिनल है, no concept of L M D and R M D, तो एस की कौन सी वैल्यू ए देंगी, तो एस की वैल्यू है ए बी, वो ए बी रख दीजिए। अब आपको सिर्फ एक बी चाहिए तो कैपिटल बी की वैल्यू स्मॉल बी रखिए और ये उसका ट्री बना लीजिए। ठीक है फ्रेंड, तो ये बहुत इजी क्वेश्चन था, उम्मीद है सबको होमवर्क आया ही होगा। अगर आपको पहला गणित समझा है तो ये गणित में कोई बात नहीं थी। दूसरा होमवर्क का प्रॉब्लम था, given Context Free Grammar is defined with four tuple G equal to V T P S, V में नॉन टर्मिनल एस, टी में टर्मिनल, टर्मिनल थे छोटा ए छोटा बी छोटा सी प्लस और इंटू की साइन। प्रोडक्शन थे S tends to S plus S, S into S, A B C. अब एल एम डी से हम लोग ये स्ट्रिंग डिराइव करेंगे तो एस की वैल्यू मैंने पहले रखा एस प्लस एस, फिर दो नॉन टर्मिनल है, यस। एल एम डी का रूल क्या है फ्रेंड, आपको लेफ्ट मोस्ट नॉन टर्मिनल में पहले वैल्यू रखनी है तो ये एस में रखिए ए, फिर ये यस में रखिए यस इंटू यस, फिर दो नॉन टर्मिनल है तो लेफ्ट मोस्ट में पहले वैल्यू रखिए ए प्लस बी और फिर ये एस में रखिए सी। अब यही प्रोडक्शन से आप ट्री बना लीजिए, एस की वैल्यू रख दीजिए एस प्लस एस, फिर यस में रखिए ए, फिर यस की वैल्यू यस इंटू यस, फिर एस में रखिए बी और एस में रखिए सी। यही आप आर एम डी से बना सकिए। आर एम डी से बना लिए, एस की वैल्यू मैंने एस इंटू एस ली। अब राइट मोस्ट नॉन टर्मिनल में पहले तो स्ट्रिंग खत्म करनी है सी से, तो सी रख दिया। फिर एक नॉन टर्मिनल बचा, कोई L M D R M D नहीं, तो एस की वैल्यू रखा फिर मैंने एस प्लस एस। फिर ये दो नॉन टर्मिनल आ गए तो एक्सट्रीम राइट वाला कौन था ये, इसमें रखिए बी, फिर रखिए ए, तो ये हो गया आर एम डी। अब सवाल उठता, लोग बोलते सर हमने ऐसे एल एम डी बनाया, S is equals to S into S रखा पहले, फिर ये एल एम डी है एक्सट्रीमली लेफ्ट नॉन टर्मिनल, तो ये एस की वैल्यू हमने रखा एस प्लस एस।
फिर ये एस में रखा ए, फिर ये एस में रखा बी, और फिर आखिरी वाले एस में रखा सी। तो आप चाहो तो इस तरीके से भी स्ट्रिंग को डिराइव कर सकते। एस की पहली वैल्यू एस इंटू एस रखा, अब एल एम डी है तो left most non terminal solve करेंगे तो फिर आपने एस की वैल्यू एस प्लस एस रखा, फिर ये एस में ए रखा, फिर ये एस में बी रखा और फिर सी रखा। तो आप ऐसे भी डिराइव कर सकते हैं। मतलब आप आपके हिसाब से भी एल एम डी बना सकते, जरूरी नहीं है इसका यही एल एम डी बनेगा, ये भी बन सकता। तो इसी के ऊपर ये जो आपका प्रश्न था, इसी के ऊपर आपके आगे का नेक्स्ट कंसेप्ट है ambiguity of Context Free Grammar. Ambiguity का मीनिंग होता है फ्रेंड कंफ्यूजन, कि मैं ये वाला ट्री बनाऊं कि ये दूसरा वाला ट्री बनाऊं। तो अगर किसी ग्रामर का मल्टीपल एल एम डी और ऐसे मल्टीपल आरएमडी, आरएमडी भी बना सकते हैं आप फ्रेंड ऐसे ही। इसी तरह आप इसका आरएमडी भी अलग तरीके से डिजाइन कर सकते हैं। आप एस की वैल्यू रखिए S plus S, RMD है राइट मोस्ट नॉन टर्मिनल में पहले वैल्यू रखेंगे तो ये यस में रखिए यस इंटू यस, फिर ये यस में रखिए सी, आरएमडी है राइट मोस्ट नॉन टर्मिनल पहले सॉल्व होगा, फिर इधर रखिए बी, फिर इधर रखिए ए। तो देखिए फ्रेंड ये भी आरएमडी बिल्कुल सही है। तो कहने का मतलब अब कंफ्यूजन ये होता है कि हमने ये फॉलो करना कि ये फॉलो करना, तो इसको बोलते हैं ambiguity of Context Free Grammar. अगर आप डेरिवेशन करते वक्त मल्टीपल एलएमडी या मल्टीपल आरएमडी या ऐसे मल्टीपल पार्स ट्री बना लेते हैं तो उसको कहा जाता है ambiguity of Context Free Grammar. तो ये थ्योरी क्वेश्चन आता है, explain ambiguity of Context Free Grammar with example. तो उसके लिए आपको इसकी थ्योरी लिखना पड़ेगा। If a production of given grammar generating more than one LMD और, और है फ्रेंड एंड नहीं, और मोर देन वन आरएमडी और one more than one parse tree, मतलब आपने एलएमडी भी दो या दो से ज़्यादा बना लिए, आरएमडी भी बना लिया, पार्स ट्री भी बना लिया, या तीनों में से कोई एक बना लिया या दोनों बना लिए, जो भी हो, तो उस ग्रामर को बोला जाता है ambiguity of Context Free Grammar. वो ग्रामर एम्बिगुअस होती है। एम्बिगुअस का मीनिंग होता है कंफ्यूजन। मैं कौन से पार्ट से कौन से तरीके से स्ट्रिंग को एग्जीक्यूट करूं, कंपाइलर को कंफ्यूजन हो जाता फ्रेंड। और इसके लिए कोई प्रॉपर अल्गोरिदम नहीं है हमारे पास कि जो जिससे हम पहचान सके कि ये ग्रामर एम्बिगुअस है कि नहीं। बस आप लोग हिट एंड ट्राई मेथड इस तरह से, जिस तरह से अभी हमने स्ट्रिंग को हमने बताया मल्टीपल एलएमडी बना के, इस तरह से आप दिखा सकते हैं कि ये ग्रामर एलएमडी अपना एम्बिगुअस है कि अनएम्बिगुअस है। इसके लिए प्रॉपर अल्गोरिदम अवेलेबल नहीं है। तो सेकंड पॉइंट वही है, there is no proper method और algorithm available to convert Ambiguous grammar into unambiguous. हम पहचान भी नहीं सकते कि ये ग्रामर एम्बिगुअस है, उसके लिए भी हमारे पास अल्गोरिदम नहीं है, जस्ट हम hit and try method use करते हैं, और ना हमारे पास ऐसा अल्गोरिदम है कि हम एम्बिगुअस को अनएम्बिगुअस में कन्वर्ट कर सकते। इसीलिए ये अनडिसाइडेबल प्रॉब्लम है। अनडिसाइडेबल प्रॉब्लम उसको बोलते हैं जिसका कोई सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं होता, उसकी मेथड अल्गोरिदम एग्जिस्ट नहीं होता है, उसको हम एम्बिगुअस ग्रामर बोलते हैं। अब आप लोग इसी एग्जाम्पल से, मैंने तो अभी बताया आपको, आप इसी एग्जाम्पल को ध्यान में रखिए और यही लिखना पड़ेगा। तो एग्जाम में ये थ्योरी क्वेश्चन आता है, explain ambiguity of Context Free Grammar with example. तो आपको एग्जाम्पल यही लेना है, S tends to S plus S, S into S, A B C. वही given Context Free Grammar defined with four tuple, S की वैल्यू एस प्लस एस रखिए, फिर ये ए, फिर ये एस में रखिए एस इंटू एस, फिर इधर बी, फिर सी। फिर यही ग्रामर को आप इस तरह से भी डिराइव कर सकते हैं, यस इंटू यस, फिर यस की वैल्यू रखिए एस प्लस एस, फिर एस में रखिए ए, फिर बी और फिर सी। तो ये मल्टीपल एल एम डी हो गई, दो एल एम डी दिखा दीजिए और उनके दोनों के ट्री भी दिखा दीजिए। आप चाहो तो आर एम डी भी दिखा सकते, नहीं दिखाया तो भी चलता। तो मल्टीपल एल एम डी और आर एम डी दिखा देंगे तो उससे हम लोग शो कर देंगे कि ये जो ग्रामर है ये एम्बिगुअस ग्रामर है। Since it generates more than one LMD of string A plus B into C, such type of grammar is called as ambiguous grammar. तो ये एग्जाम्पल बहुत इजी है, ये एग्जाम्पल आप ध्यान में रख सकते हैं फ्रेंड। एक इंपॉर्टेंट सवाल है कि ये वाला ट्री पार्स ट्री सही है कि ये वाला ट्री सही है। तो हम लोग फ्रेंड एग्जाम्पल लेंगे, समझो five plus two into three, तो इसका आंसर क्या होता है? तो two into three six, six plus five eleven. तो फ्रेंड क्या होगा मालूम है क्या? कभी भी पहले टर्मिनल नोड सॉल्व होते, तो ये टू इंटू थ्री होएगा सिक्स, इसका रिजल्ट इधर आएगा, और ये फाइव तो इलेवन, ये वाला ट्री सही जवाब देगा फ्रेंड। अब आप इसमें रख के देखो, ये ए की वैल्यू है फाइव, बी की वैल्यू है टू और सी की वैल्यू है थ्री। तो पहले यहाँ पे फाइव प्लस टू सेवन होगा फ्रेंड, फिर seven into three twenty one, मतलब इससे आंसर आपका रॉन्ग आएगा। मतलब आपके कंपाइलर ने अगर ये वाला पार्स ट्री बनाया फ्रेंड तो आपका आंसर रॉन्ग हो जाएँगे। कहने का मतलब एम्बिगुअस ग्रामर से कंपाइलर कंफ्यूजन हो जाता है कि मैं कौन सा पार्स ट्री बनाऊं, इसीलिए कंपाइलर डिजाइनिंग में हम लोगों को एम्बिगुअस ग्रामर को अनएम्बिगुअस में कन्वर्ट करना पड़ता है by using hit and try method. Actual method available नहीं है, एक्चुअली कोई अल्गोरिदम नहीं है जो एम्बिगुअस ग्रामर को अनएम्बिगुअस में कन्वर्ट कर सके, तो आपको हिट एंड ट्राई मेथड से ही उसको करना पड़ेगा। तो तीसरा टॉपिक हमने आज कवर किया, वो था ambiguity of Context Free Grammar. दो पॉइंट आपको थ्योरी लिखनी पड़ेंगी। क्या लिखेंगे आप थ्योरी में? मैंने अभी बताया, if a production of given grammar If a production of given grammar generating more than one LMD और आरएमडी और पार्स ट्री, एक ही स्ट्रिंग को डिराइव करने के लिए अगर आप मल्टीपल एलएमडीज या मल्टीपल आरएमडी या मल्टीपल पार्स ट्री बना लेते हैं तो वो ग्रामर जो रहेंगी उसको हम बोलेंगे ambiguous grammar. There is no proper method and algorithm is available for identifying the ambiguous grammar और converting ambiguous grammar into unambiguous grammar. Hence it is an undecidable problem. ये एक अनडिसाइडेबल प्रॉब्लम है। तो ये तीन पॉइंट आपको थ्योरी लिखना पड़ेगा, उसके बाद एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से आपको समझाना पड़ेगा। तो ये एग्जाम्पल ले लीजिए, S tends to S plus S, ये बहुत इजीली याद रख सकते हैं आप। S into S A B C, A plus B into C के मल्टीपल मैंने L M D R M D बताया आपको, ये आप लिख लीजिए, आपको फाइनल आंसर मिल जाएंगे। थैंक यू फ्रेंड, उम्मीद है समझ में आऊँगा। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम शुरू करेंगे simplification of Context Free Grammar. उसमें तीन प्रकार के प्रोडक्शन पढ़ेंगे, यूजलेस प्रोडक्शन क्या होता है, नल प्रोडक्शन क्या होता है और एप्सिलॉन प्रोडक्शन क्या होता है। उम्मीद है समझ में आऊँगा, कोई डिफिकल्टी होंगी तो आप कॉल करके पूछ सकते हैं।